एक माँ अपने भूके बच्चों के खाने की तलाश में इदरोदर भटक रही की कि अचानक से वो एक बड़े से गड़े में जागी रही रवी कुमार जी ने जब हमें रेस्क्यू लाइन पे कॉल किया तब तक रात हो गई थी और क्लीनिक बंद होने के कारण हम उनकी कॉल नहीं ले पाए पर अगले दिन सुबह सुबही रवी जी ने फिर से कॉल किया और बताया कि एक डॉक कल दुपैर से एक गड़े में गिर गई है और बाहर नहीं निकल पा रही हम जल्दी से आकर उसकी मदद कर दें जब हम गटन स्थल पर पहुँचें तो वहाँ पर हमने देखा कि गेहों की दाने को भूसे से एक मशीन से अलग किया जा रहा है वहाँ पर कंस्ट्रक्शन भी चल ला था जिस वज़े से पत्थर और मिट्टी का धेर भी लगा हुआ था रवी कुमार जी ने हमें पूरी गर्टना समझाईगी कल से किरा ओँ आपने कब देखा था आपने कब देखा था नची का निकलने को सिसकी आपने देखा था दैखा निकलने को सिसकी डॉक बिचारी कई प्रयास के बावजूद बाहर निकलने में असफल थी और वो अब इतना ज़ादा थक गई थी कि उससे उठा भी नहीं जा रहा था साहिल पोल एंड रोप और नेट लेके तयार था साहिल उसको पकड़ने के लिए सीडियों से नीचे उतरने लगा साहिल ने अराम से उसकी गले में पोलन रोप डाल दिया पर जैसे ही रस्सी उसकी गले में टाइट हुई वो आकरमा को उठी वो रस्सी से अपने आपको बाहर निकालने की पूरी कोशिश करने लगी रविंदा भईया ने उस पर नेट डालने ही कोशिश करी पर वो नेट नहीं फसा पर दूसरी कोशिश में हम काम्याब रहें हम ये नेट के साथ ही इसे उपर खीच लिए साहिल ने पॉल एंड रोब की रस्ती को ढीला किया आजाद होते ही वो शायद अपने बच्चों की तलाश में निकल पड़ी अब चाहे खड़े करना हो, कंस्रिक्शन करना हो या गाड़ी चलाना हो अपनी जरूरतों और सहूलियतों कि हम ऐसी बहुत सी चीज़े करते हैं जिससे औरों को दर्द पहुंचता है ये सब करना तो हम बंद नहीं ही कर सकते तो और जरूरी हो जाता है कि हमारे जीवन की गतिविदियों के पीछे जिनको दर्द हुआ हम जितना हो सकें उनकी मदद तो करें